एक बार गौतम बुद्ध कहीं प्रवचन दे रहे थे। अपना प्रवचन खत्म करते हुए उन्होंने आखिर में कहा जागो समय हाथ से निकला जा रहा है। एक एक कर बाहर निकल रहे थी। इसलिए भीड़ सी हो गई थी। अचानक उसमें से निकल कर एक इस्त्री बुद्ध से मिलने आई। उसने कहा तथागत मैं नर्तकी हूँ। आज नगर के सबसे बड़े सेट के घर मेरे नर्तका कारिकरम पहले से तैथा। लेकिन मैं उसके ब तथागत मैं आपसे कोई बात छिपाऊंगा नहीं। मैं भूल गया था कि आज मुझे एक जग्या डांका डालने जाना था। कि आज आपका उपदेश सुनते ही मुझे अपनी योजना याद आ गई। बहुत धन्यवाद। उसके जाने के बाद धीरे धीरे चलता हुआ ए तब मुझे लगता है कि सारी जिन्दगी यूही बेकार हो गई। आपकी बातों से आज मेरी आँखे खुल गई। आज से मैं अपने सारे दुनिया भी मोह छोड़कर निर्वान के लिए कोसिस करना चाहता हूँ। जब सब लोग चले गए तो बुध्ध ने कहा, देखो अ ताप्ती के लिए भी मन की जोली को उसके लायक होना होता है। इसके लिए मन का सुद्ध होना बहुत जरूरी है। जरूरी होना बहुत जरूरी है। जरूरी होना बहुत जरूरी होना बहुत